हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का Toppers Prime Channel में। इस वीडियो में हम देखेंगे भूगोल का चैप्टर नंबर थ्री Class 10th से इम्पोर्टेंट पॉइंट्स और कुछ क्वेश्चंस देखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए, फर्स्ट पॉइंट है, विश्व में जल के आयतन का छियानवे पॉइंट पाँच प्रतिशत भाग महासागरों में तथा केवल दो पॉइंट पाँच प्रतिशत भाग अलवणीय जल है। तो आ, संसार में अगर बात की जाए, विश्व में अगर बात की जाए तो जल का जो छियानवे पॉइंट पाँच प्रतिशत भाग है वो कैसा है? महासागरों में लवणीय जल है, और दो पॉइंट पाँच प्रतिशत भाग ऐसा है जो पीने योग्य है, अलवणीय जल है। ठीक है, भारत की अधिकतर नदियां विशेषकर सरिताएं प्रदूषण के कारण जहरीली धाराओं में परिवर्तित हो चुकी हैं। ओके, तो प्रदूषण के कारण जो नदियां हैं भारत की वो कैसी हो चुकी हैं? जहरीली हो चुकी है। नदी बेसिन क्या होता है? देखिए, मुख्य नदी और जो उसकी सहायक नदियां होती है और उसके द्वारा जो कुल सिंचित क्षेत्र होता है उसे नदी बेसिन कहा जाता है। ठीक है, क्वेश्चन आपसे पूछेंगे मुख्य नदी तथा उसकी सहायक नदियों द्वारा कुल सिंचित क्षेत्र को क्या कहा जाता है, तो उसे नदी बेसिन कहा जाता है। नर्मदा बचाओ आंदोलन, नर्मदा नदी पर सरदा, सरदार सरोवर बांध बनाने के विरोध में चलाया गया आंदोलन। ठीक है, नर्मदा बचाओ आंदोलन की वो पूछी जाती कि मेन कौन थी, किसने जो था इसे लीड किया था, तो वो मानी जाती है मेधा पाटकर। ठीक है, ओके, और क्यों चलाया गया? नर्मदा नदी पर सरदार सरोवर बांध बनाने के विरोध में ये आंदोलन चलाया गया था। राजस्थान के कुछ भागों में वर्षा जल का सबसे शुद्ध रूप जो है उसे क्या कहा जाता है? पालर पानी। मृदा के नीचे बिछे हुए शैल आस्तरण छिद्रों और परतों में से एकत्रित होने वाला जल क्या कहलाएगा? भूमिगत जल कहलाएगा। ठीक है, वर्षा जल को गड्ढों में एकत्रित करना तथा पुनः उपयोग करना क्या कहलाएगा? वर्षा जल संग्रहण, मतलब वर्षा के जल को बचाना। ठीक है, एकत्रित करना। ऊंचे स्थानों से जल धारा को नीचे गिराकर उत्पन्न की गई विद्युत कौन सी होती है? वो होती है जल विद्युत। तो जल विद्युत कैसे उत्पन्न की जाती है? जो ऊंचे स्थान होते हैं वहां से जल धारा को नीचे गिराकर जल विद्युत जो है उत्पन्न की जाती है। ओके, जलप्रपात क्या होता है? नदी घाटी के मध्य में ऊंचाई से गिरने वाला जो झरना होता है उसे जलप्रपात कहा जाता है। बांध क्या होते हैं? देखिए, बहते जल को रोकने, दिशा देने या बहाव कम करने के लिए खड़ी की गई बाधा जो आमतौर पर जलाशय, झील अथवा जल भरण बनाती है वो क्या कहलाते हैं? बांध बनाते, बांध कहलाते हैं। बांध क्यों बनाते हैं?
बहता जल है उसे रोकने के लिए या उसे दिशा देने के लिए, बहाव कम करने के लिए जो है बांध बनाया जाता है। फिर बात आती है बहुउद्देशीय परियोजनाएं। ये क्या है? नदियों पर बांध बनाकर एक बार में अनेक उद्देश्यों को प्राप्त करने का प्रयत्न किया जाता है, उसे बहुउद्देशीय परियोजनाएं कहा कहा जाता है। ठीक है, आगे देखिए बहुराष्ट्रीय कंपनियां। वे कंपनियां जिनके उद्योग संस्थान एक से अधिक देशों में कार्य करते हैं तथा अनेक देशों में पूंजी निवेश करते हैं तथा अधिक लाभ अर्जित करते हैं, वे होती हैं बहुराष्ट्रीय कंपनियां। मतलब एक कंपनी जिसकी शाखाएं अलग-अलग जो है देशों में है वो बहुराष्ट्रीय कंपनी हो जाएगी। ठीक है, नेक्स्ट है बांस ड्रिप सिंचाई प्रणाली। नदियों व झरनों के जल को बांस के बने पाइपों द्वारा एकत्रित करके सिंचाई करना क्या कहलाता है? बांस ड्रिप सिंचाई कहलाता है। ठीक है, चलिए अब क्वेश्चन देख लेते हैं। विश्व में कुल जल के आयतन का मनुष्य के उपयोग के लायक कितना जल है? तो ये हमने पढ़ा कितना था मनुष्य के उपयोग का जल, 2.5%। ठीक है, बाकी कैसा है? महासागर से घिरा हुआ लवणीय जल है, और 2.5% जल ऐसा है जो अलवणीय है, जिसे मानव जो है यूज कर सकता है। ठीक, आगे देखिए भारत का कौन सा राज्य जहां छत वर्षा जल संग्रहण ढांचे का निर्माण आवश्यक कर दिया गया है? तो ऐसा राज्य है तमिलनाडु। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, स्वतंत्रता के पश्चात भारत में बहुउद्देशीय परियोजनाओं को आरंभ करने का मुख्य उद्देश्य क्या था? बहुउद्देशीय परियोजनाएं हमने पढ़ी कि बांध बनाकर जो है एक ही, मतलब एक ही वहां पर जो है बहुत सारे काम करना क्या कहलाता है, बहुउद्देशीय परियोजनाएं होती हैं। ये क्यों आरंभ की गई थी, इसका मुख्य लक्षण क्या था, मुख्य उद्देश्य क्या था, सॉरी, कृषि तथा ग्रामीण अर्थव्यवस्था का विकास करना, औद्योगिकीकरण में तेजी और शहरी अर्थव्यवस्था का विकास करने के लिए बहुउद्देशीय परियोजनाओं को आरंभ किया गया था। ठीक है, उसके बाद है गुल अथवा कुल क्या है। गुल अथवा कुल क्या है? देखिए पश्चिमी हिमालय में जो पर्वतीय क्षेत्र में वाहिकाएं होती हैं उन्हें कहा जाता है गुल या कुल। ठीक है, खादीन और जोहड़ क्या है? शुष्क और अर्ध शुष्क क्षेत्रों में वर्षा जल को एकत्रित करने के लिए जो गड्ढे बनाए जाते हैं वो जोहड़ या खादीन कहे जाते हैं। ठीक है, भारत के ऐसे क्षेत्र का उदाहरण दे जहां पर्याप्त मात्रा में वर्षा होती है फिर भी जल की कमी है, मतलब वर्षा भी होती है लेकिन वहां पे जल की कमी भी है, तो वो है मेघालय की राजधानी शिलोंग, जहाँ पे बारिश भी होती है लेकिन फिर भी वहां पर जल की कमी है। ठीक है, राजस्थान में छत वर्षा जल संग्रहण को क्या कहा जाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो ये कहा जाता है टांका। ठीक है, राजस्थान में क्या कहते हैं छत वर्षा जल संग्रहण को? टांका कहा जाता है। जल दुर्बलता के दो कारण आ, दुर्लभता, मतलब जल जो है अब धीरे धीरे कम हो रहा है, उसके कारण क्या है? बढ़ती जनसंख्या की बढ़ती आवश्यकताएं, जल का असमान वितरण। ठीक है, टिहरी बांध परियोजना किस राज्य में तथा किस नदी पर स्थित है? बार बार पूछा जाता है टिहरी बांध, तो ये है उत्तराखंड राज्य में, और किस नदी पर है, इंपॉर्टेंट है ये, ये भागीरथी नदी पर है टिहरी बांध। ठीक है, सलल परियोजना किस नदी पर और किस राज्य में, ये भी बार बार आता है, तो ये जम्मू कश्मीर में है। किस रिवर पर? चिनाब नदी पर। ओके, चिनाब नदी पर जम्मू कश्मीर में। चलिए नेक्स्ट देखिए, वर्षा जल संग्रहण क्या है? देखिए वर्षा जल संग्रहण क्या है, जब पानी जो है ये घर में टैंक होते हैं या बेकार पड़े कुएं होते हैं, जब इनमें जो जल भर जाता है उसको अच्छे से साफ करके यूज में लाना, वही जल संग्रहण हो जा आ, कहा जाता है। ठीक है, ओके, भारत में जो है विधियां पूछी हैं। राजस्थान में जो है पीने का जल एकत्रित करने के लिए छत पर जो है वो जल इकट्ठा किया जाता है। ठीक है, एकत्रित करने के लिए छत वर्षा जल। और पश्चिम बंगाल में क्या होता है, जब बाढ़ आ जाती है तो बाढ़ जल वाहिकाएं बनाती हैं, इस तरीके से भी जो है वर्षा के पानी का संग्रहण किया जाता है। ओके, देखिए बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना क्या है? ये क्या है, नदी घाटी पर बांध बनाकर उसके ऊपर अनेक उद्देश्यों को पूरा करना बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना है। लक्ष्य क्या है? बहुत सारे लक्ष्य हैं, जल विद्युत उत्पादन, सिंचाई, बाढ़ नियंत्रण, मछली पालन, घरेलू और औद्योगिक जल आपूर्ति, ये इसकी उद्देश्य हो जाएंगे। ठीक है, आगे है बेकार पड़े कुएं का वर्षा के जल के द्वारा पुनर् पुनर्भरण कैसे किया जा सकता है? ओके, भूमिगत पाइप द्वारा जो है हम जल को होश तक ले जा सकते हैं। ठीक है, तो बहुत सारे तरीके हैं जिससे हम जो है कुएं के वर्षा के जल द्वारा पुनर्भरण कर सकते हैं। ठीक है, आगे देखिए जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है वो है नर्मदा बचाओ आंदोलन, इससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछा जाता है। ठीक है, तो देखिए नर्मदा बचाओ आंदोलन क्यों शुरू हुआ था? सरदार सरोवर बांध बनने वाला था नर्मदा नदी पर, तो उसके विरोध में ये शुरू किया गया था। ठीक है, ये एक एनजीओ द्वारा संचालित था और जब ये आरंभ हुआ आंदोलन तो ये जंगलों के बांध के पानी में डूबने के मुद्दे पर केंद्रित था। मतलब जंगल जो थे वो बांध के पानी में डूब रहे थे, उस पर जो था ये बेस्ड था। और बाद में जो था इसका लक्ष्य क्या हो गया, विस, आ, जो विस्थापित हो जाते हैं, जो आ, अपना घर वगैरह छोड़ देते हैं, उनके पुनर्वास से रिलेटेड हो गया था। ठीक है।
नेक्स्ट देखिए, भारत के रेखा मानचित्र पर दर्शाना है कि कौन सा बांध कहाँ पर है। देखिए भाखड़ा बांध ये किस नदी पर है? भाखड़ा बांध पूछा जाता है सतलुज नदी पर है, ठीक है, सतलुज नदी पर। हीराकुंड बांध, हीराकुंड बांध है महानदी पर। एक बांध जरूर पूछा जाता है तो ये इंपॉर्टेंट है, याद रखिए। हीराकुंड बांध महानदी पर। टिहरी परियोजना हमने अभी पढ़ी थी, भागीरथी नदी पर है, ठीक है। रिहंद बांध, रिहंद बांध जो है ये सोन नदी पर है, सोन नदी पर। सलल परियोजना चिनाब नदी पर है, ठीक है। राणा प्रताप सागर परियोजना ये चंबल नदी पर है। नागार्जुन सागर जो है ये कृष्णा नदी पर है। और सरदार सरोवर योजना ये हम बार बार पढ़ रहे हैं नर्मदा नदी पर, नर्मदा जो आंदोलन था उस पर, ठीक है। तो आठ के आठ जो है इंपॉर्टेंट है, एक ज़रूर एग्जाम में यहाँ से पूछा जाता है। ओके, आप ये मैप में भी देख सकते हैं। देखिए इसमें ये भाखड़ा नंगल जो है ये सतलुज नदी पर ये दिखाया गया है, ठीक है। इसके अलावा आप देख सकते हैं सरदार सरोवर जो बांध है ये नर्मदा नदी पर यहाँ पर दिखाया गया है। ओके, राणा प्रताप सागर परियोजना पढ़ी थी हमने, ये चंबल नदी पर है, यहाँ पर ये रही। ओके, इसके अलावा आप जो है हीराकुंड बांध देख सकते हैं महानदी पर। रिहंद जो परियोजना है, रिहंद बांध कह लीजिए, ये सोन नदी पर है। ओके, टिहरी थी एक परियोजना, ये भागीरथी नदी पर। ओके, और सलल परियोजना है, सलल प्रोजेक्ट, ये चिनाब नदी पर है, यहाँ पर ऊपर जम्मू कश्मीर में। इसके अलावा नागार्जुन सागर ये कृष्णा नदी पर इधर, ठीक। तो ये थी इंपॉर्टेंट आठ इसमें, तो ये याद रखिए, इन आठों में से ही पूछा जाता है कि कौन सा क्या किस नदी पर है या किस राज्य में है, ये दोनों ही चीज़ इंपॉर्टेंट है, ठीक है। Thank you so much.